सभी प्रोग्राम अधिकारियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। जैसा कि हम सब जानते हैं कि एनएसएस से संबंधित जितना भी वित्तीय लेखा जोखा एवं लेन देन किया जाता है, वो PFMS के अंतर्गत जुड़ने वाले अकाउंट्स के माध्यम से किया जाता है। इस कड़ी में हम सब पुराने PFMS के पैटर्न से अवगत होंगे, जिसमें हमें CNA अकाउंट के माध्यम से लेन देन को संचालित करने के विषय में बताया गया था। अब क्योंकि वित्तीय प्रणाली में कुछ संशोधन हुए हैं और इसी कड़ी में ZBSA अकाउंट के बारे में जो है विभिन्न यूनिट्स को अवगत करवाया गया है। ये ZBSA अकाउंट्स जो हैं ये SBI बैंक के माध्यम से ओपन किए जाएंगे, जो कि करंट अकाउंट्स रहेंगे। और निकट भविष्य में जितना भी युवा सेवाएं एवं खेल मंत्रालय भारत सरकार के माध्यम से जो भी पैसा राज्य स्तर पर डायरेक्टरेट ऑफ हायर एजुकेशन, अगर अपने प्रदेश की बात करें हिमाचल प्रदेश के अंदर आएगा, तो वो ZBSA अकाउंट के थ्रू आएगा और उसके बाद ZBSA अकाउंट के थ्रू ही अन्य जो भी एनएसएस यूनिट्स पूरे प्रदेश में कार्य कर रहे हैं उनका लेन देन, लेखा जोखा, आदान प्रदान या कोई भी वित्तीय कार्य PFMS के अधीन ZBSA अकाउंट के माध्यम से ही संचालित किया जाना है। तो इस कड़ी में अब फिर से हमें जो है PFMS के अंदर, यानी कि PFMS वेबसाइट के माध्यम से उसके अंदर कुछ बदलाव करने हैं, जिनमें मुख्यतः पहले तो जो हमारा CNA अकाउंट ऑलरेडी मैप्ड है उसे हमें डीएक्टिवेट करना है और उसके बाद अपने ZBSA अकाउंट, जो नया ZBSA अकाउंट SBI के माध्यम से ओपन होना है, उसे इस PFMS के अंदर जोड़ना है। तो ये दो चरणों में किया जाने वाला कार्य है। इसमें प्रथम चरण में आज हम सीखेंगे कि कैसे CNA अकाउंट जो आपका ऑलरेडी आपकी PFMS आईडी में, आपकी PFMS एडमिन आईडी में जो जुड़ा हुआ है, उसे हम कैसे डीएक्टिवेट करेंगे। तो आइए इस बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो हम PFMS वेबसाइट ओपन करेंगे।
PFMS वेबसाइट ओपन करने के लिए आप PFMS सर्च कर सकते हैं और PFMS सर्च करने के बाद आपके पास इस तरह की विंडो जो है वो सामने ओपन होती है। आप इसमें लॉगिन करेंगे और लॉगिन करने के बाद जो आपका यूज़र आईडी एवं पासवर्ड, ध्यान देंगे इसमें क्योंकि मैपिंग से संबंधित कार्य एडमिन यूज़र आईडी और एडमिन पासवर्ड से किए जाते हैं, इसलिए आपको यहाँ पर आपके यूनिट को प्रदान की गई एडमिन यूज़र आईडी और एडमिन पासवर्ड यहाँ पर आपने उसको डालना है। उदाहरण के तौर पर मैं एक विद्यालय का जो एडमिन आईडी और एडमिन पासवर्ड है वो आपके सामने यहाँ पर अंकित कर रहा हूँ। और उसके बाद हम 2022-23 के सत्र में इसे लॉगिन करेंगे। इसके पश्चात आप देख रहे होंगे कि ये जो एडमिन आईडी के माध्यम से लॉगिन किया है तो हमारे पास एक एडमिन PFMS विंडो सामने ओपन है। अब अगर इसमें हम अपने बाईं ओर देखें तो बाईं ओर अलग अलग प्रकार के मेन्यूज आपको दिखाई दे रहे हैं। इसमें हमें माई स्कीम्स मेन्यू पर जाना है और माई स्कीम्स मेन्यू पर जाने के बाद अगर माई स्कीम्स की बात करें तो माई स्कीम मेन्यू यहाँ जैसे है। माई स्कीम मेन्यू पर जाने के बाद जो है आप पाएंगे कि आपके पास डिफरेंट ऑप्शंस आपको सामने दिखाई दे रहे हैं। इसमें deactivate scheme oblique bank account इस मेन्यू पर आप क्लिक करेंगे। इस मेन्यू पर क्लिक करते ही डीएक्टिवेशन विंडो ओपन हो जाएगी, जिसमें आपने सबसे पहले स्कीम ऑप्शन को सर्च करना है और सर्च करने के लिए आप सिलेक्ट स्कीम में जाएंगे। सिलेक्ट स्कीम पे क्लिक करने पर जो नई विंडो ओपन होती है इसमें आप यहाँ टाइप करेंगे बानवे तीस नाइन टू थ्री ज़ीरो और सर्च बटन पे क्लिक करेंगे। नाइन टू थ्री ज़ीरो लिखने और सर्च करने के बाद जो पहला ऑप्शन नेशनल सर्विस स्कीम बानवे तीस लिखा सामने आ रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर नेशनल सर्विस स्कीम बानवे तीस लिखा हुआ दिखाई देगा। इसके पश्चात आपने सीधे सर्च बटन पे क्लिक करना है। सर्च बटन पर क्लिक करते ही संबंधित विद्यालय के स्कूल का नाम और एक तरफ जो Himachal Pradesh state NSS cell, क्योंकि हमारे प्रदेश हिमाचल प्रदेश का जो एनएसएस सेल है उसका representation HP state NSS cell के नाम से है। तो ये दो टाइप के अकाउंट आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। पहला अकाउंट जो है ये आपका स्टेट एनएसएस सेल का अकाउंट है जिसके साथ आपके विद्यालय के अकाउंट को जोड़ा गया था, और दूसरे नंबर पर आपके विद्यालय का अपना अकाउंट दिखाई दे रहा है। अगर आप यहाँ देखें तो इस विद्यालय का जो अकाउंट है जिसका अकाउंट नंबर 2001 60 11 303 था, जो कि कांगड़ा सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक में था, इसको पहला जो स्टेट एनएसएस सेल का अकाउंट नंबर था उसके साथ जोड़ा हुआ था। अब क्या है कि हर एक विद्यालय में क्योंकि नई व्यवस्था लागू हो रही है तो ऑटोमेटिकली जो पुराने आपके अकाउंट्स हैं उसको PFMS के अंदर हेड लेवल पर ऑलरेडी डीएक्टिवेट यहाँ पर दर्शाया गया है, डीएक्टिवेटेड अकाउंट यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है। तो यानी कि ये अकाउंट ऑलरेडी PFMS के अंदर डीएक्टिवेटेड है। हालांकि आपका जो जितना भी बैंक के अंदर जो भी अमाउंट अवेलेबल है उसको आपको विड्रॉ करने में इसमें कोई दिक्कत आएगी नहीं, जो भी पुराना आपका अभी बैंक में अकाउंट के अंदर जो भी पैसा होगा, लेकिन PFMS के अंदर ये अकाउंट जो है डीएक्टिवेटेड रिप्रेजेंट हो चुका है। यानी कि इस वित्तीय खाते में जो आपके बैंक का, आपके विद्यालय के एनएसएस फंड का जो अकाउंट है जो ऑलरेडी खुला हुआ था पहले, उसके अंदर अब स्टेट एनएसएस सेल से कोई पैसा आगे नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि अब CNA अकाउंट की जगह ZBSA account की जो पॉलिसी है, जो तरीका है, वो इम्प्लीमेंट होने जा रहा है। इसलिए पहले से ही आपके इस अकाउंट को डीएक्टिवेट PFMS स्तर पर कर दिया गया है। अब बात आती है जो स्टेट एनएसएस सेल का अकाउंट आपके विद्यालय के PFMS आईडी और अकाउंट से जुड़ा हुआ है उसको डीएक्टिवेट करने की। तो उसके लिए आपने क्या करना है, जो सिलेक्ट ऑप्शन के नीचे पहला बॉक्स बना है यहाँ पर आपने क्लिक कर देना है ताकि ये टिक जैसा यहाँ पर बन सके। और उसके बाद जैसे आप टिक यहाँ पर मार्क करते हैं तो रिक्वेस्टर रिमार्क्स में आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक टेक्स्ट बॉक्स बना हुआ आपको दिखाई देगा, उस पर आपने टाइप करना है और लिखना है अकाउंट डीएक्टिवेट। यानी कि बेसिकली आप जो हैं रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि इस अकाउंट को डीएक्टिवेट कर दिया जाए। जो स्टेट एनएसएस सेल का अकाउंट जो कि एसबीआई शिमला में था, जो कि आपके PFMS आईडी से जुड़ा था, आप उसके लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि इस अकाउंट को हमारे अकाउंट में जो लिंक स्थापित है इसको डीएक्टिवेट कर दिया जाए।
और अप्रूवल रिमार्क्स जो हैं यहाँ पर आप कुछ टाइप ना तो करेंगे और ना ही कर पाएंगे, because ये जो ब्लॉक है ये जिसने आपकी डीएक्टिवेशन रिक्वेस्ट को अप्रूव करना है, ये ब्लॉक जो है ये उसके लिए बना हुआ है। जस्ट आप अकाउंट डीएक्टिवेट लिखने के बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे और जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं तो उसके बाद आपके पास एक मैसेज डिस्प्ले होगा कि agency with the following agency codes will be rejected, और एजेंसी का नाम है H P K A zero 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 six seven double zero. ये बेसिकली एजेंसी कोड है, यूनिक कोड है, जैसे आपकी PFMS ID का यूनिक कोड था वैसे ही ये PFMS ID का यूनिक कोड है किसका, स्टेट एनएसएस सेल का। तो इसके लिए बोल रहा है कि PFMS के अंदर ये जो एजेंसी है ये रिजेक्ट हो जाएगी, यानी कि डीएक्टिवेट हो जाएगी अगर आप ऐसा करते हैं। लेकिन हमें ऐसा ही करने के आदेश हुए हैं तो हमें इसको ओके करना है। और ओके करने के बाद फिर से आपसे पूछ रहा है कि do you want to continue, तो आप फिर से ओके प्रेस करेंगे। तो इसके बाद होगा क्या, जैसे आप ऐसे करते हैं तो एक मैसेज सामने डिस्प्ले होगा, request has been submitted successfully, यानी कि जो रिक्वेस्ट आपने डीएक्टिवेट करने की की है वो सबमिट हो चुकी है। इसके बाद अप्रूवल लेवल पर, यानी कि जिसने इस रिक्वेस्ट को अप्रूव करना है, जो कि आपके हायर अथॉरिटीज होंगी, उन्होंने इस रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करना है और लगभग 24 घंटे के अंदर ये जो रिक्वेस्ट डीएक्टिवेशन की ये अप्रूव हो जाती है। लेकिन 24 से 48 घंटे भी लग सकते हैं depending upon the network issues और समथिंग एल्स, जो भी इस पूरे ट्रांजैक्शन में जो समय लगेगा उसके अनुसार जो है इसमें 24 से 48 घंटे जो हैं इस रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट होने में लग जाते हैं। तो इस प्रकार से आपका जो पहला चरण है डीएक्टिवेट करने का, अकाउंट को डीएक्टिवेट करने का, प्लस जो CNA एस्टेब्लिशमेंट आपकी PFMS ID में हुआ था उसको डीएक्टिवेट करने का, वो ये था। जैसे ही आपका ये रिक्वेस्ट अप्रूव होगी उसके बाद आप जो हैं अपने ZBSA account को, जो कि आपने नया नया अभी खुलवाया होगा SBI bank के ब्रांच में, निकटवर्ती ब्रांच में जाकर, आप उस अकाउंट को बाद में इसमें मैप कर सकते हैं। तो ये है पहला चरण। अगले चरण का जो वीडियो है हम इसके बाद जारी करेंगे, जैसे ही आपकी एक्टिविटी पूरी होगी, फर्स्ट जो फेज है उसको कंप्लीट करेंगे। तो तब तक के लिए धन्यवाद।